नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। भारतीय रिज़र्व बैंक ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के लिए पैमाने पर आधारित विनियमन के तहत अपर लेयर की NBFCs की सूची जारी की। G-20 सतत वित्त कार्य समूह की चौथी बैठक संपन्न हुई। भूमि निम्नीकरण और सूखे पर वैश्विक रुझान UNCCD ने डेटा जारी किया। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण TRAI ने उभरती प्रौद्योगिकियों के युग में डिजिटल समावेशन पर परामर्श पत्र जारी किया। किसानों के अधिकारों पर वैश्विक संगोष्ठी ने किसानों के अधिकारों पर दिल्ली फ्रेमवर्क को अपनाया। सरकार सभी उपकरणों में नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टिलेशन यानी नाविक को अनिवार्य बनाएगी। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। भारतीय रिज़र्व बैंक ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के लिए पैमाने पर आधारित विनियमन के तहत अपर लेयर की NBFCs की सूची जारी की है। वर्ष 2021 में RBI ने NBFCs के लिए पैमाने पर आधारित विनियमन नामक एक विनियामक फ्रेमवर्क जारी किया था। ये फ्रेमवर्क NBFCs के आकार, कार्य और संभावित जोखिम पर आधारित था। इस फ्रेमवर्क में NBFCs को चार लेयर्स में वर्गीकृत किया गया है। एक है बेस लेयर, दूसरा है मिडिल लेयर, तीसरा है अपर लेयर और टॉप लेयर। NBFC-UL layer में वर्गीकृत होने के बाद किसी एनबीएफसी को कम से कम पाँच वर्ष की अवधि तक अधिक विनियामकीय नियमों का पालन करना पड़ता है। एनबीएफसी कंपनी अधिनियम 1956 के तहत पंजीकृत कंपनी होती है, जिन कंपनियों का प्रधान व्यवसाय कृषि गतिविधियों, औद्योगिक गतिविधियों, व्यापार और अचल परिसंपत्तियों की खरीद या बिक्री से संबंधित होता है, उन्हें एनबीएफसी में शामिल नहीं किया जाता है। नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज़ के कार्य बैंकों के समान ही होते हैं। हालाँकि दोनों के व्यवसाय में कुछ अंतर ज़रूर होता है, जैसे कि एनबीएफसी मांग जमा स्वीकार नहीं कर सकती हैं, भुगतान और निपटान प्रणाली का हिस्सा नहीं होती हैं, इसलिए अपने ग्राहकों को स्वयं पर चेक जारी नहीं कर सकती हैं। NBFCs में जमा राशि पर जमाकर्ताओं को जमा बीमा कवर उपलब्ध नहीं होता। NBFCs के विनियमन की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि हाल के वर्षों में इनका आकार और कार्यक्षेत्र की जटिलता काफ़ी बढ़ गई है। साथ ही वित्तीय क्षेत्र के भीतर इनके अंतर संबंधों में भी बहुत वृद्धि हुई है। वास्तविक आर्थिक गतिविधियों का समर्थन करने और बैंकों के साथ साथ ऋण के पूरक चैनल के रूप में इनकी भूमिका बढ़ी है। NBFCs को मुख्य रूप से RBI विनियमित और प्रशासित करता है। हालाँकि कुछ NBFCs का विनियमन भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण जैसी संस्थाएँ भी करती हैं। और अब अगली खबर G-20 से संबंधित है। G-20 सतत वित्त कार्य समूह की चौथी बैठक संपन्न हुई है। G-20 सतत वित्त कार्य समूह का लक्ष्य कई उद्देश्यों के लिए सतत वित्त जुटाना है, जैसे कि वैश्विक समृद्धि और स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए, हरित, अधिक लोचशील और समावेशी समाज तथा अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ने के लिए। इसके अलावा SFWG यानी सतत वित्त कार्य समूह के केंद्र में G-20 संधारणीय वित्त रोड मैप है। इस रोड मैप को दो 21 में अंतिम रूप दिया गया था। भारत की अध्यक्षता वाले G-20 के सम्मेलन के दौरान SFWG ने कई चुनौतियों की पहचान की है और विविध क्षेत्रों पर अपनी सिफारिशें दी हैं, जो इस तरह से हैं। जलवायु वित्त पोषण के लिए पर्याप्त संसाधन जुटाने के क्षेत्र में इस कार्य समूह ने कई चुनौतियों को देखा है, जैसे कि स्पष्ट और पूर्वानुमान वाली सार्वजनिक जलवायु नीति और विनियामक फ्रेमवर्क का अभाव। इसके अलावा निवेश के लिए तैयार परियोजनाओं या व्यवहार्य परियोजनाओं की कमी के कारण जलवायु संबंधी निवेश के लिए पूंजी प्रवाह में बाधा आती है। और इसके लिए सिफारिश ये की है कि जलवायु से संबंधित व्यवहार्य परियोजनाओं के लिए अनुकूल नीति और विनियामक फ्रेमवर्क बनाए जाने चाहिए। साथ ही परोपकारी संस्थाओं को बहुपक्षीय विकास बैंकों, विकास वित्त संस्थानों आदि के साथ जुड़ने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। इसके अलावा निवेशकों के समक्ष जोखिम को कम करने के लिए जलवायु संबंधी परियोजनाओं में सक्रिय जोखिम प्रबंधन दृष्टिकोण लागू करने की जरूरत है। वहीं अगला क्षेत्र है हरित और निम्न कार्बन उत्सर्जन करने वाली प्रौद्योगिकियों का तेजी से विकास और उपयोग। इसके तहत चुनौतियाँ ये बताई गईं कि जलवायु प्रौद्योगिकी एक्सिलरेटर्स और इंक्यूबेटर्स पर सीमित डेटा और स्केलेबिलिटी है। इसके अलावा घरेलू नीति और विनियामक परिवेश असमान है और अनिश्चित है और इनसे निपटने के लिए सिफारिश ये की गई कि सरकारों को कार्बन तटस्थता और जलवायु अनुकूलन की दिशा में अपने दीर्घकालिक नीतिगत रुख को स्पष्ट करना चाहिए। साथ ही जलवायु क्षेत्र में नवाचार, जलवायु प्रौद्योगिकी, स्टार्टअप्स आदि के लिए अनुसंधान और विकास में कॉरपोरेट निवेश को प्रोत्साहित करने की जरूरत है। अगली खबर है भूमि निम्नीकरण और सूखे पर वैश्विक रुझानों के बारे में। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकथाम अभिसमय ने भूमि निम्नीकरण और सूखे पर डेटा जारी किया है। UNCCD संधारणीय भूमि प्रबंधन पर कानूनी रूप से बाध्यकारी एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि वर्ष 2015 और 2019 के बीच हर साल कम से कम 100 मिलियन हेक्टेयर भूमि का निम्नीकरण हुआ है। इस तरह से चार वर्षों में कुल 402 मिलियन हेक्टेयर भूमि का निम्नीकरण हुआ है। भूमि निम्नीकरण से वैश्विक स्तर पर 1.3 बिलियन लोग प्रभावित हुए हैं। यदि भूमि निम्नीकरण की वर्तमान दर जारी रहती है, तब भूमि निम्नीकरण तटस्थ विश्व के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए 2030 तक 1.5 बिलियन हेक्टेयर भूमि को पुनर्बहाल करना आवश्यक होगा। भूमि निम्नीकरण के और भी कई प्रमुख कारण हैं, जैसे कि चरम मौसम स्थितियां, सूखा, उर्वरकों और कीटनाशकों का ज्यादा उपयोग, मृदा की लवणता में वृद्धि और जलवायु परिवर्तन। भूमि निम्नीकरण तटस्थता ऐसी स्थिति है जिसमें खाद्य सुरक्षा को बढ़ाने के लिए पारिस्थितिकी तंत्र का समर्थन करने के लिए आवश्यक भू संसाधनों की मात्रा और गुणवत्ता सामयिक और स्थानिक स्तर पर स्थिर रहती है या उनमें वृद्धि होती है। इससे पहले UNCCD ने 2018 से 2030 रणनीतिक फ्रेमवर्क जारी किया था। ये फ्रेमवर्क बल देता है भूमि निम्नीकरण का न्यूनीकरण, अनुकूलन और प्रबंधन पर। इसके अलावा वित्तीय और गैर वित्तीय स्रोतों से संसाधन जुटाने में, साथ ही भागीदारी के माध्यम से भूमि निम्नीकरण की स्थिति में सुधार लाने के लिए। भूमि निम्नीकरण से निपटने के लिए भारत में कई पहलें भी शुरू की गई, जैसे भारत 2030 तक 26 मिलियन हेक्टेयर निम्नीकृत और निर्वनीकरण वाली भूमि को पुनर्बहाल करने के लिए स्वैच्छिक बॉन्ड चैलेंज संकल्प में शामिल हुआ है। इसके अलावा भारत ने मरुस्थलीकरण और भूमि निम्नीकरण एटलस जारी किया है, जिसमें राज्यवार निम्नीकृत भूमि की पहचान की गई है और इन्हें लगातार हरित क्षेत्रों में बदलने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। और आइए अब बात करते हैं अगली खबर की। ये सूचना एवं प्रौद्योगिकी से जुड़ी खबर है। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ने उभरती प्रौद्योगिकियों के युग में डिजिटल समावेशन पर परामर्श पत्र जारी किया। डिजिटल समावेशन का मतलब है कि प्रत्येक व्यक्ति और समुदाय के पास सूचना और संचार प्रौद्योगिकी तथा उसका उपयोग करने के कौशल एवं संबंधित अवसरों तक न्यायसंगत, सार्थक और सुरक्षित पहुँच हो। डिजिटल समावेशन की स्थिति की अगर हम बात करें तो देश में इंटरनेट घनत्व 2014 में इक्कीस दशमलव तीन सात प्रतिशत था, जो सितंबर 2022 तक बढ़कर बासठ दशमलव पाँच छह प्रतिशत हो गया है। हालाँकि डिजिटल समावेशन से जुड़े कई मुद्दे हैं, जैसे कि आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी, मशीन लर्निंग जैसी उभरती प्रौद्योगिकियों को अपनाने की उच्च लागत, इसके अलावा बुनियादी ढांचे तक असमान पहुँच है, साथ ही सीमित डिजिटल साक्षरता है। डिजिटल समावेशन के लिए जो रणनीति अपनाई गई है उसके तहत डिजिटल कनेक्टिविटी पर ध्यान दिया गया है। इसमें मोबाइल टावर्स के फाइबराइजेशन और पहुँच के लिए वैकल्पिक फाइबर रूटिंग या कई माध्यमों पर कार्य करना है। डिजिटल वहनीयता के तहत किफायती स्मार्टफोन के लिए वित्त पोषण और सेकेंड हैंड स्मार्टफोन के लिए बाजार विकसित करना है। तीसरी रणनीति है डिजिटल साक्षरता की। डिजिटल साक्षरता के लिए टूल किट विकसित करना, उपयोगकर्ता कौशल, विशेषज्ञ कौशल और उद्यमिता कौशल में डिजिटल कौशल का समावेश करना। TRAI के इस परामर्श पत्र में कई तरह से एमएसएमईज के लिए डिजिटल समावेशन पर भी प्रकाश डाला गया है। इसमें अवसर ये है कि एआई और मशीन लर्निंग के माध्यम से डेटा संचालित अनुकूलन, स्वचालित वर्कफ्लो और उत्पादन प्रक्रियाएँ तथा उद्योग 4.0 आदि शामिल हैं। चुनौतियाँ ये है कि नई तकनीक पर संचालित होने वाले उपकरणों का सामर्थ्य, उत्पाद का गलत विवरण, इसके अलावा ऑनलाइन उपभोक्ताओं पर भरोसा, लॉजिस्टिक्स का प्रबंधन आदि चुनौतियाँ हैं। और अगली खबर किसान अधिकारों से संबंधित है। किसानों के अधिकारों पर वैश्विक संगोष्ठी में किसानों के अधिकारों पर दिल्ली फ्रेमवर्क को अपनाया गया। इस संगोष्ठी का आयोजन खाद्य और कृषि संगठन एफएओ के खाद्य और कृषि के लिए पादप आनुवंशिक संसाधनों पर अंतर्राष्ट्रीय संधि के सचिवालय ने किया है। पीजीआरएफए यानी कि खाद्य और कृषि के लिए पादप आनुवंशिक संसाधन, ये कच्चा माल है जो सभी फसल किस्मों का मूल है। इसमें बीज और अन्य सभी पादप आनुवंशिक सामग्री शामिल होती है। दिल्ली फ्रेमवर्क में ये कहा गया है कि किसानों के अधिकारों की प्राप्ति के लिए संयुक्त राष्ट्र के अलग अलग साधनों में कार्यात्मक सहक्रिया स्थापित करनी चाहिए। इन साधनों में I T P G R F A यानी कि खाद्य और कृषि के लिए पादप आनुवंशिक संसाधनों पर अंतर्राष्ट्रीय संधि, जैव विविधता अभिसमय यानी सीबीडी, देशज लोगों के अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र आदि शामिल हैं। साथ ही इस फ्रेमवर्क में पारंपरिक किस्मों के लिए किसान प्रबंधित बीज प्रणाली की स्थापना या समर्थन पर बल दिया गया। इसके तहत आत्मनिर्भर उत्पादन और विपणन मूल्य श्रृंखला का सृजन करना है। दक्षिण दक्षिण त्रिकोणीय और क्षेत्रीय सहयोग सहित किसान केंद्रित साझेदारी के अवसरों का निर्माण करना है। इस संगोष्ठी के मुताबिक I T P G R F A दुनिया भर में पीजीआरएफए के संरक्षण, उपयोग और प्रबंधन के लिए एक प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। इसे बीज संधि यानी सीड ट्रिटी के रूप में भी जाना जाता है। ये कानूनी रूप से बाध्यकारी समझौता है। इसे 2001 में अपनाया गया था। ये 2004 में लागू हुआ। भारत इस समझौते का एक पक्षकार है। I T P G R F A पहुंच और लाभ साझाकरण यानी एमएलएस की एक विशिष्ट बहुपक्षीय प्रणाली के माध्यम से सीमा पार पादप आनुवंशिक संसाधनों को साझा करना संभव बनाता है। भारत ने पादप किस्म और कृषक अधिकार संरक्षण अधिनियम 2001 को अधिनियमित किया है। इसका उद्देश्य पादप आनुवंशिक संसाधनों के संरक्षण और सुधार में लगे किसानों तथा अन्य लोगों के हितों की रक्षा करना है। सरकार सभी उपकरणों में नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टलेशन को अनिवार्य बनाएगी। नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टलेशन यानी नाविक। वर्तमान में अधिकांश संचार उपकरण नेविगेशन के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका की नेविगेशन प्रणाली ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम यानी जीपीएस पर निर्भर है। नाविक एक स्वतंत्र स्टैंड अलोन नेविगेशन उपग्रह प्रणाली है। इसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा विकसित सात उपग्रहों के समूह के साथ डिजाइन किया गया है। नाविक के लिए तीन उपग्रह भूस्थिर कक्षा में और चार उपग्रह झुकी हुई भूतुल्यकालिक कक्षा में स्थापित हैं। नाविक की कवरेज प्रणाली की अगर हम बात करें तो ये संपूर्ण भारतीय भूभाग और इसकी सीमाओं से 1500 किलोमीटर तक की दूरी को कवर करती है। पहले इसे भारतीय क्षेत्रीय नेविगेशन उपग्रह प्रणाली यानी I R N S S के नाम से जाना जाता था। जीपीएस की तुलना में नाविक के लाभ इसलिए हैं क्योंकि ये अपने स्पेक्ट्रम के दोहरे फ्रीक्वेंसी बैंड के कारण 10 मीटर की बेहतर पोजिशनिंग सटीकता प्रदान करती है। इसके विपरीत जीपीएस की पोजिशनिंग सटीकता 20 मीटर है। जीपीएस के विपरीत नाविक उपग्रह पृथ्वी की सतह से काफी ऊपर है। इस कारण हिमालय के पहाड़ों या स्थलीय सतहों पर सिग्नल में कम रुकावटें पैदा होती हैं। नाविक की जरूरत इसलिए भी है क्योंकि नाविक आधारित समाधानों का लाभ उठाकर स्थानीय उद्योग को बढ़ावा देने में मदद मिल सकती है। लॉजिस्टिक्स के लिए ड्रोन के उपयोग को प्रोत्साहन मिलेगा। शक्ति योजना और लॉजिस्टिक नीति के लिए नेविगेशनल प्रौद्योगिकियों के उपयोग को सरल बनाने में मदद मिलेगी। साथ ही सामरिक अवस्थितियों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विदेशी उपग्रह प्रणालियों पर निर्भरता को समाप्त करने में सहायक होगा। नाविक का उपयोग स्थलीय, हवाई और समुद्री नेविगेशन, आपदा प्रबंधन, सटीक समय निर्धारण और वैज्ञानिक अनुसंधान में किया जा सकता है। विश्व भर में और भी कई नेविगेशन प्रणालियां हैं, जैसे रूस का ग्लोनास, यूरोप का गैलीलियो और चीन का बेइदौ। जापान के पास भी चार उपग्रह आधारित प्रणाली है क्यू जे एस एस, जो देश भर में जीपीएस सिग्नल का आवर्धन कर सकती हैं।
और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। राष्ट्रीय न्यायिक डेटा ग्रिड। सर्वोच्च न्यायालय ने भी अपने केस डेटा को एनजेडीसी पोर्टल पर उपलब्ध कराया है। एनजेडीसी जिला न्यायालयों, अधीनस्थ न्यायालयों और उच्च न्यायालयों के आदेशों, निर्णयों और मामलों के विवरणों का एक डेटाबेस है। इसे ई कोर्ट परियोजना के तहत एक ऑनलाइन मंच के रूप में बनाया गया है। इस डेटा को रियल टाइम आधार पर अपडेट किया जाता है। एनजेडीसी लंबित मामलों की पहचान, प्रबंधन और लंबितता यानी कि न्याय निर्णयन में होने वाली देरी को कम करने के लिए एक निगरानी तंत्र के रूप में काम करता है। हाल ही में मामलों के निर्णयन में होने वाली देरी के कारणों को एनजेडीसी में शामिल किया गया है। भूमि विवाद से संबंधित मामलों को ट्रैक करने के लिए 26 राज्यों के भूमि रिकॉर्ड डेटा को एनजेडीसी के साथ जोड़ा गया है। अगला टॉपिक है जन्म और मृत्यु पंजीकरण संशोधन अधिनियम 2023 RBDAA 2023 1 अक्टूबर 2023 से लागू होगा। इसके मुख्य प्रावधानों के तहत पंजीकृत जन्म और मृत्यु का एक राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय डेटाबेस तैयार किया जाएगा। इससे अन्य डेटाबेस को अपडेट करने में मदद मिलेगी। इसकी मदद से जन्म या मृत्यु प्रमाण पत्र इलेक्ट्रॉनिक या अन्य रूप से प्राप्त किया जाएगा। प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए माता पिता और सूचना देने वालों का आधार विवरण जरूरी है। सभी चिकित्सा संस्थानों के लिए रजिस्ट्रार को मृत्यु के कारण का प्रमाण पत्र और निकटतम रिश्तेदार को उसकी एक प्रति प्रदान करना अनिवार्य किया गया है। अगला टॉपिक है International Organisation of Legal Metrology certificate. Bharat OILM certificate जारी करने वाला प्राधिकरण बन गया है। OILM certificate प्रणाली थर्मामीटर, क्लिनिकल थर्मामीटर जैसे मापन उपकरणों के लिए OILM प्रमाण पत्र जारी करने, पंजीकृत करने और उनका उपयोग करने तथा संबंधित परीक्षण या फिर रिपोर्ट करने वाली प्रणाली है। इसका महत्व ये होगा कि इससे निर्यात में वृद्धि होगी, विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होगी और रोजगार के अवसर ज्यादा पैदा होंगे। OILM यानी कि International Organisation of Legal Metrology, इसकी स्थापना 1955 में हुई थी। इसका मुख्यालय पेरिस में है। ये लीगल मेट्रोलॉजी प्राधिकरणों और उद्योग द्वारा उपयोग किए गए मॉडल विनियमन, मानक और संबंधित दस्तावेज विकसित करता है। भारत 1956 में इस संगठन का सदस्य बना था। और अब बात करते हैं अगली खबर की। Government e market place GeM. GeM सार्वजनिक क्षेत्र के संस्थानों द्वारा खरीद के लिए 100% सरकारी स्वामित्व वाला ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। इसे 2016 में वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने लॉन्च किया था। इसका उद्देश्य सार्वजनिक क्षेत्र द्वारा खरीद में पारदर्शिता, दक्षता और गति को बढ़ावा देना है। वित्त मंत्रालय ने सरकारी उपयोगकर्ताओं के लिए जेम से खरीदारी को सामान्य वित्तीय नियमावली 2017 के तहत अधिकृत और अनिवार्य कर दिया है।
प्लेनेटरी बाउंड्री। एक हालिया अध्ययन के अनुसार नौ में से छह प्लेनेटरी बाउंड्रीज का मानव जनित गतिविधियों के कारण उल्लंघन हुआ। प्लेनेटरी बाउंड्री की अवधारणा में नौ प्लेनेटरी बाउंड्रीज का एक सेट प्रस्तुत किया गया है। इनकी सीमा में रहते हुए मानव और उसकी आने वाली पीढ़ियाँ विकसित हो सकती हैं और फल फूल सकती हैं। जिन छह प्लेनेटरी बाउंड्रीज का उल्लंघन हुआ है, वे हैं जलवायु परिवर्तन, जैवमंडल की अखंडता, भू प्रणाली में परिवर्तन, ताज़े जल में परिवर्तन, जैव भू रासायनिक प्रवाह तथा नए तत्व जैसे कि माइक्रोप्लास्टिक्स, एंडोक्राइन डिसरप्टर्स और कार्बनिक प्रदूषक आदि। शेष तीन प्लेनेटरी बाउंड्रीज हैं समताप मंडलीय ओजोन क्षरण, एरोसोल लोडिंग और महासागर अम्लीकरण। अगला टॉपिक है रबड़ के बागान। रबड़ बोर्ड पूर्वोत्तर राज्यों में प्राकृतिक रबड़ के तहत आने वाले क्षेत्र का विस्तार करेगा। प्राकृतिक रबड़ का मुख्य स्रोत हेविया ब्रासिलिएंसिस वृक्ष है। ये अमेजन नदी बेसिन की स्थानिक प्रजातियाँ हैं। प्राकृतिक रबड़ के लिए कई अनुकूल स्थितियाँ हैं, जैसे कि मृदा 4.5 से 6 के बीच अम्लीय पीएच मान वाली और फास्फोरस की अत्यधिक कमी वाली लेटराइट मृदा की इसमें जरूरत होती है। वर्षा और जलवायु की बात करें तो 2000 से 4500 मिलीमीटर की वार्षिक वर्षा तथा उष्णकटिबंधीय जलवायु में रबड़ के बागान लगाए जाते हैं। तापमान 80 प्रतिशत की सापेक्ष आर्द्रता के साथ 25 से 34 डिग्री सेल्सियस के बीच होना चाहिए। केरल भारत में रबड़ का अग्रणी उत्पादक राज्य है। अगला टॉपिक है रेड फायर चींटी। रेड फायर चींटी दुनिया की सबसे आक्रामक चींटी प्रजातियों में से एक है। ये यूरोप में पहली बार पाई गई है। इसका मूल क्षेत्र है दक्षिण अफ्रीका। ये वहीं की मूल प्रजाति है, किंतु अब ये संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको, कैरिबियन, चीन और ऑस्ट्रेलिया में भी पाई जाती है। ये रासायनिक स्राव और स्ट्रीड्यूलेशन के माध्यम से संचार स्थापित करती है। स्ट्रीड्यूलेशन शरीर के एक हिस्से को दूसरे हिस्से से रगड़ने से उत्पन्न ध्वनि को कहते हैं। आक्रामक प्रजातियाँ पादप और जानवरों की विलुप्ति का कारण बनती हैं, खाद्य सुरक्षा के समक्ष खतरा उत्पन्न करती हैं और पर्यावरणीय बाधाओं को बढ़ावा देती हैं। अगला टॉपिक है स्क्रब टाइफस रोग। ये रोग ओरिएंटिया तुसु तुसुगा मुशी नामक बैक्टीरिया के कारण फैलता है। ये संक्रमित चिगर्स के काटने से फैलता है, जो कि लार्वा माइट्स होते हैं। स्क्रब टाइफस के बचाव के लिए कोई टीका उपलब्ध नहीं है। इसका सामान्य लक्षण है बुखार, सिरदर्द, शरीर में दर्द और कभी-कभी दाने निकलना। इसके प्रभावित क्षेत्र हैं दक्षिण पूर्वी एशिया, इंडोनेशिया, चीन, जापान, भारत और उत्तरी ऑस्ट्रेलिया के ग्रामीण क्षेत्र। और आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थल के बारे में। लीबिया। लीबिया की राजधानी त्रिपोली है। लीबिया इसलिए चर्चा में है क्योंकि लीबिया के पूर्वी बंदरगाह शहर डरना में मूसलाधार बारिश के कारण आई बाढ़ के चलते बाँध टूट गए और इससे जनधन का काफ़ी नुकसान हुआ। लीबिया उत्तरी अफ्रीका का देश है। इसकी सीमाएँ मिस्र, सूडान, नाइजर, चाड, ट्यूनीशिया और अल्जीरिया से लगती हैं। लीबिया में नफसाह पठार और अल जिफराह मैदान है, अखदर पर्वत है, इसके अलावा सहारा का पठार है। लीबिया में कोई बारहमासी नदी नहीं है। यहाँ उच्च क्षेत्रों में जमजम जैसी कई सूखी वादियाँ हैं, जो कि वर्षा के दौरान आई आकस्मिक बाढ़ के जल से भर जाती हैं। लीबिया का उच्चतम बिंदु है बिक्कू बिट्टी। और आइए अब चर्चा करते हैं सुर्खियों में रहे व्यक्तित्व के बारे में। मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया यानी एम विश्वेश्वरैया। एम विश्वेश्वरैया की जयंती को हर साल इंजीनियर्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। एम विश्वेश्वरैया ने बेंगलोर कृषि विश्वविद्यालय, university Visvesvaraya college of engineering आदि की स्थापना की थी। वे मैसूर के कृष्णराज सागर बाँध के वास्तुकार थे। उन्होंने बांधों में जल के व्यर्थ प्रवाह को रोकने के लिए स्टील के दरवाजे तैयार करवाए थे। उन्होंने विविध कृषि सिंचाई प्रणालियाँ विकसित की थी। एम विश्वेश्वरैया को 1955 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। एम विश्वेश्वरैया के नैतिक मूल्यों में दृढ़ लगन और करुणा थी।
इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।